जम्मू कश्मीर में सनातन धर्म की होंकार जम्मू में शुरू हुआ भगवान वैंकेटीश्वर मंदर निर्मार का पावन कारे हैसा मंदर जो जम्मू कश्मीर में धर्म ही नहीं बल्कि राश्ट्रवात का प्रतीग भी होगा आस्था के लिए मील का पत्थर होगा तिरुपती श्री वैंक टेश और स्वामी मंदिर 62 एकड़ जमीन पर बनाया जा रहा है फिलहाल 17 एकड़ जमीन पर काम शुरू हो गया है इस मंदिर में तिरुपती देव स्थानम होगा एक आध्यात में केंद्र बनाया जाएगा साथ ही एक केंद्रिये वेद पाठ शाला भी होगी जो वैदिक शिक्षा को बढ़ावा देगी इस मंदिर में दक्षिल भारत के मंदिरों की खूपसूर्ती दिखाई देगी जिससे जम्मू को नई पहचान मिलेगी साथ ही सनातन धर्म को मजबूती भी ये मंदिर सिद्रा के मजीन में हुगा दिल्ली कटणा सुपर हाईवे भी मंदिर के पास से ही गुजरेगा श्री माता वैश्लो देवी के दर्शन के लिए आने वाले भक्त श्री वैंक डिश और स्वामी मंदिर के दर्शन के लिए भी जाएंगे इससे विकास को भी तेजी मिलेगे कारोबार बढ़ेगा कश्मीर के हैंडी क्राफ्ट को बढ़ावा मिलेगा मंदिर निर्माल कारी से ही लगभग 20-25 हजार लोगों को सीधा रोजगार मिलेगा मंदिर बनेगा तो आस पास होटल खुलेंगे रेस्टरॉण बनेंगे दुकाने खुलेंगी टैक्सियों की आवाजाही होगी कई अन्य सेवाई शुरू होगी कुछ बड़े कारोबारी जम्मू या अन्य जगों पर आएंगे ये रोजगार और अर्थ व्यवस्था की मजबूती का एक बड़ा जरीया होगा हनुमान है कि दो साल में ये मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा